अगर वीडियो को क्लिक कर ही चुके हैं तो इस छोटे से वीडियो को आप पूरा अंत तक देखिए। हो सकता है यह छोटा सा वीडियो आपके बच्चे का फ्यूचर बना सके। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Vijay Sir और हमारे YouTube channel learn English with Vijay sir में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम ऐसे टॉपिक पर, ऐसे इम्पोर्टेंट टॉपिक पर चर्चा करेंगे जिस पर आपके बच्चे का फ्यूचर डिपेंड करता है, और वह है English medium. English के इम्पोर्टेंस को देखते हुए सभी पेरेंट्स चाहते हैं कि उनके बच्चे English medium स्कूलों में पढ़े और अच्छे से पढ़ाई करके भविष्य में कुछ करें। अच्छी बात है, सभी पेरेंट्स को ऐसा सोचना चाहिए अपने बच्चे के भविष्य के बारे में। लेकिन केवल पाँच से दस परसेंट, पाँच से दस परसेंट बच्चे ही इस English medium में अच्छे से पढ़ाई कर पाते हैं और उच्च शिक्षा के लिए तैयार हो पाते हैं। बाकी जो नाइन्टी परसेंट बच्चे होते हैं उनको आगे चलकर छोटी-छोटी कक्षाओं से जब वो आगे जाता है तो बड़ी कक्षाओं में उनको भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है और यह English medium, यह English medium उनके लिए एक बोझ बन जाता है। क्या पेरेंट्स इस विषय में सोचते हैं? नहीं, उनका काम था बच्चे को English medium में एडमिशन कराना, वो उन्होंने करा दिया। उनके जो भी खर्चे आ रहे हैं उनके पूर्ति करना वो वो कर रहे हैं। अब अगर बच्चे को पढ़ने लिखने में कोई दिक्कत होती है या उसके मार्क्स, उसके नंबर एग्जाम में कम आते हैं तो बच्चे को ट्यूशन भेजते हैं, और अगर एक ट्यूशन से काम नहीं चलता तो दूसरा ट्यूशन भेजते हैं। इस प्रकार से बच्चे के लिए वो हर कोशिश करते हैं, हर वो प्रयास करते हैं ताकि बच्चे का नंबर अधिक से अधिक आ जाए। स्कूलों में भी इसी प्रकार के प्रयास किए जाते हैं। स्कूल मैनेजमेंट चाहता है कि उनके जो स्टूडेंट्स हैं वो अच्छे से पढ़ाई करें, अच्छे से नंबर लाएं और उनके स्कूल का, उनके मैनेजमेंट का नाम रोशन करें। इससे ज़्यादा वो नहीं सोचते या उनकी स्किल डेवलपमेंट के बारे में नहीं सोच पाते हैं। अब इसमें स्कूल वालों की भी कोई गलती नहीं है, क्योंकि उनका एक सिलेबस निर्धारित है। गवर्नमेंट के माध्यम से उनको एक सिलेबस दिया गया है कि इस कक्षा में इस लेसन तक या इस सिलेबस तक पढ़ाई करना है और उसी स्तर पर उनका एग्ज़ाम होगा जिसमें बच्चे को अच्छा परफॉर्मेंस करना है। तो स्कूल मैनेजमेंट अपना पार्ट जो है बखूबी पूरा करते हैं और पेरेंट्स भी एक पेरेंट्स होने के नाते अपने सारे कर्तव्य को पूरे करते हैं।
और टीचर्स और पेरेंट्स ये दोनों की खुशी के लिए, इन दोनों को खुश करने के लिए बच्चा जो है अपनी खुशी को त्याग कर दिन रात मेहनत करता है, रट रट कर याद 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 कर कर के जो चीज़ उसको समझ में नहीं आता उसको रट लेता है, रटने का प्रयास करता है और ऐसा करते करते वो दिन रात मेहनत करता है और एग्जाम्स में अच्छे से अच्छे नंबर लाने का प्रयास करता है। अब ये जो नब्बे परसेंट, नाइन्टी परसेंट जो बच्चे हैं वो शुरू शुरू में प्राइमरी क्लास में, मिडिल क्लास में, इन छोटी कक्षाओं में वो अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, क्योंकि चीज़ें जो है छोटी होती है, छोटी छोटी चीज़ें होती है, प्रारंभिक स्तर की चीज़ें होती हैं, वो उनको समझ में आ जाता है और कुछ चीज़ें हैं जो रटना होता है वो रट भी लेते हैं। तो छोटी कक्षाओं में ये अच्छा परफॉर्मेंस दिखाते हैं। अब जैसे जैसे शिक्षा का स्तर बढ़ता है, बड़ी कक्षाओं में वो पहुंचता है, तो 90 परसेंट जो बच्चे होते हैं, 100 में से 90 परसेंट बच्चे जो होते हैं उनको बहुत समस्या होती है, वो चीज़ों को समझ नहीं पाते हैं। और इस प्रकार पेरेंट्स को जब ये पता चलता है तो वो उनके पढ़ाई के स्तर को सुधारने के लिए वो उनको ट्यूशन भेजने लगते हैं। अब इस प्रकार देखिए, पेरेंट्स उनकी कमजोरी को पकड़ने के बजाय उनकी दिक्कतों को और बढ़ा देते हैं। कैसे? एक तो स्कूल का वर्क, उसके बाद स्कूल से जो मिला है वो होमवर्क, उसके बाद ट्यूशन भेज रहे हैं तो ट्यूशन में भी कुछ वर्क दिया जाता है, ट्यूशन होमवर्क समझिए, वो भी उनको पूरा करना है। तो देखो, पहले ही समस्या कम नहीं थी और सुधारने के चक्कर में इनकी समस्या को और बढ़ा दिया जाता है। तो इस प्रकार से बच्चे को घर का, स्कूल का, ट्यूशन का, सारे जगह का जो वर्क है उसको एक साथ करना पड़ता है। आप जरा सोचिए, एक बच्चा जो बड़ी मुश्किल से अपनी मातृभाषा को लिख पढ़ सकता है, उसको एकमात्र हिंदी भाषा, हिंदी भाषा का जो सब्जेक्ट होता है उसको छोड़ के बाकी सारे सब्जेक्ट को English medium में पढ़ना पड़ता है, उसको समझना पड़ता है और समझ के उसको लिखना पड़ता है। तो जब तक बच्चे को उस भाषा का, उस इंग्लिश भाषा का ज्ञान नहीं होगा तो वो कैसे उसको पूरा करेगा, कैसे उस भाषा में वो किसी क्वेश्चन का आंसर बनाएगा। देखिए, बच्चा जब छोटी कक्षा में होता है तो शुरू शुरू में वो किसी चीज़ को याद करके या रट कर वो जो भी उस कक्षा की ज़रूरत रहती है उसको पूरा कर लेता है, या यूँ कहिए कि रट रट के याद कर करके वो बच्चा छोटे क्लासों में अच्छे नंबर ला सकता है। और जब छोटी-छोटी कक्ष धीरे-धीरे उसकी जो कक्षाएँ बढ़ती हैं, प्राइमरी, प्राइमरी से वो मिडिल में आता है, तो उसके बाद में ये जो रटने रटाने का काम है, याद करने का, चीज़ों को सीधा लर्न बाय हार्ट रट लेने का जो काम है, वो काम नहीं चलता, उससे काम नहीं चलता। अब यह एक ऐसा स्तर होता है जिसमें टीचर बच्चे को लेसन को समझा देते हैं, पढ़ा देते हैं, और बच्चे को स्वयं से क्वेश्चन का आंसर बनाना होता है, या यूँ कहिए कि लेसन एक बार समझा दिया जाता है टीचर के माध्यम से, और उसके बाद उससे संबंधित जो भी अभ्यास कार्य है, जो भी क्वेश्चन, क्वेश्चन आंसर है, फिल इन द ब्लैंक्स है, आर्टिकल्स है, एवरीथिंग, एवरीथिंग मीन्स बच्चे को the student has to complete all this things, मतलब पूरा का पूरा एक अपना विचार व्यक्त करना पड़ता है, इस भाषा में अपना विचार व्यक्त करना होता है। तो जो बच्चे जो पाँच से दस परसेंट के अंदर आते हैं, पाँच परसेंट के मान, पाँच परसेंट ही मान लीजिए के अंदर रहते हैं, उनका लेवल अच्छा होता है, तो वो चीज़ों को समझ जाते हैं, या यूँ कहिए कि भाषा का ज्ञान शुरू से ही उनको होने लगता है और वो इसको धीरे-धीरे करके आसानी से पूरा कर लेते हैं। अब बाकी जो बच गए नब्बे परसेंट स्टूडेंट, तो ये बच्चे धीरे-धीरे करके इनका जो पढ़ाई का जो स्तर है वो नीचे होते जाता है और ये पिछड़ते जाते हैं। अब आप बताइए कि इनके पिछड़ने का मुख्य कारण क्या है, और मुख्य कारण यही है कि इस बच्चे को इस English लैंग्वेज का ज्ञान नहीं है। English लैंग्वेज, कोई भी लैंग्वेज को सीखने के लिए चार स्किल्स की ज़रूरत होती है, जिसको एल एस आर डब्ल्यू बोला जाता है, listening, speaking, reading and writing. तो बच्चा जब तक इन चारों स्किल्स को अच्छे से नहीं समझेगा तब तक उस लैंग्वेज को नहीं समझता है, और लैंग्वेज को नहीं समझने की वजह से जो आपकी English लैंग्वेज है यहाँ पर, तो English लैंग्वेज में उसको तीन से चार सब्जेक्ट पढ़ने पड़ते हैं प्राइमरी और मिडिल में। तो लैंग्वेज का ही ज्ञान नहीं है तो उस लैंग्वेज के सब्जेक्ट को वो कैसे समझेगा। चलिए इसको, आ, उदाहरण के माध्यम से और इसको क्लियर करते हैं। आपके बच्चे को गाय की रचना, जिसको हम लोग दकाऊ बोलते हैं, ऐसे वो दिया गया है।
देखिए, अब स्कूलों में क्या होता है, प्रारंभिक स्तर में हमको सब चीज़ें लिखा दी जाती है और बच्चे उसको लाइन से रट रट के रट रट के पूरा याद कर लेते हैं, रट लेते हैं और उसी को पेपर में जाके छाप देते हैं। जैसे देखिए, ये लिखा हुआ है आपका the cow, first first line में लिखा हुआ है the cow is a pet animal. Second में लिखा हुआ है it has two legs, two eyes, two ears and one long tail. तीसरा लिखा हुआ है the cow eats green grass और चौथा में लिखा हुआ है it gives us milk. इस प्रकार से एक दो तीन चार करके पूरा टेन लाइन्स हैं, दस लाइन आपको दिए गए हैं। तो देखिए, शुरू लाइन में क्या लिखा है द काउ, और दूसरे लाइन में क्या लिखा है इट, तीसरे में क्या लिखा है द काउ, चौथे में लिखा है इट। अब द काउ बोलने से क्या होता है, ये नाउन होता है, संज्ञा। तो ये संज्ञा है, फर्स्ट लाइन में ये एक बार लिख दिया गया है। अब चूंकि हर लाइन में इसका यूज होगा, इसलिए क्या होता है उसके बदले में प्रोनाउन का यूज किया जाता है। तो द काउ के बदले में प्रोनाउन का यूज हुआ है, वह है इट। स्त्रीलिंग के लिए सी का यूज होता है, पुल्लिंग अगर लड़का है तो उसके लिए ही का यूज किया जाता है, अगर निर्जीव प्राणी है या जानवर है तो उसके लिए इट का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे सेकेंड लाइन में इट का प्रयोग कर दिया गया। थर्ड में द काउ, उसके बाद में फिर इट। अब मैं अपनी बात बता रहा हूँ, हम लोग जब याद किए थे इसको तो कितना मुश्किल से हमने याद किया था कि पहला में द काउ होगा, उसके बाद दूसरा में इट होगा, फिर तीसरा में द काउ होगा, फिर चौथा में इट होगा, फिर पांचवा में इट होगा, फिर छठवा में इट होगा, फिर सातवां में फिर द काउ होगा। देखिए ये ऐसा याद करना कितना मुश्किल है। और हमको ऐसा लगता था कि अगर द काउ लिखा है इस लाइन में तो द काउ ही लिखना है, यहाँ इट लिखा है तो इट ही लिखना है। अब हमको यहाँ पे ये नहीं मालूम था कि द काउ नाउन है तो द काउ के बाद फर्स्ट लाइन के बाद अगर बाकी जो भी लाइन है तो हर लाइन में हम द काउ के बदले इट लिख सकते हैं, जो कि सही होगा। लेकिन उसका नॉलेज नहीं होने के कारण हमने हर एक लाइन को याद करके रखा, रट के रखा कि इस लाइन में द काउ और इस लाइन में इट। तो देखिए ये बच्चे के लिए, छोटे बच्चे के लिए कितना मुश्किल होता है। अब देखिए और दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पे द काउ दिए गए, अगर मान लीजिए द काउ के बदले दे दिया द एलिफेंट, अब बहुत सारे बच्चे देखिए द काउ तो लिखवाया गया है क्लास में, लेकिन ये नहीं लिखवाया गया है, इसलिए पूरा ब्लैंक छोड़ देते हैं, नहीं लिखते उसको। क्यों? क्योंकि उसको लिखाया नहीं गया है, जिसकी वजह से उसने उसको याद नहीं किया है, रटा नहीं है, इसलिए वह उसको नहीं लिख पा रहा है। लेकिन अगर हमको इस English लैंग्वेज का बेसिक नॉलेज रहेगा, हमको सेंटेंस बनाना आएगा, तो देखिए हम जिस प्रकार से यहाँ सेंटेंस बने हैं उसी के आधार पर हम एलिफेंट का सेंटेंस बना सकते हैं। यहाँ पे देखिए यहाँ लिखा है the cow is a pet animal. अब हमको यहाँ देखना है कि एलिफेंट कैसा एनिमल है, पेट एनिमल है कि वाइल्ड एनिमल है। तो the elephant is a wild animal, sentence पहला बन जाएगा। It has four legs, two eyes, two ears and one long tail. इसी प्रकार इसका भी आप बना सकते हैं, इसके भी चार पैर होते हैं। It has four legs, two eyes, two ears and one long tail. अब लॉन्ग को छोड़ सकते हैं, इसका शरीर के हिसाब से उतना लंबा नहीं रहता है पूंछ, तो वन टेल लिख सकते हैं और लॉन्ग टेल भी लिख देंगे तो कोई गलत नहीं होगा। The cow eats green grass. अब देख लीजिए कि एलिफेंट क्या क्या खाता है, ये तो गाय के बारे में है, ये खाता है fruits. The elephant eats fruits कर दीजिए पहले, ग्रेन्स अनाज भी खाता है, उसके बाद ग्रीन लीव्स खाता है पेड़ों के, and green leaves of trees. तो ऐसा करके ये सेंटेंस बन जाएगा। तो कहने का मतलब अगर हमको सेंटेंस फॉर्मेशन आएगा, इसका मतलब बेसिक नॉलेज रहेगा कि इस लैंग्वेज को कैसे लिखते हैं, कैसे बोलते हैं, कैसे सेंटेंस बनाते हैं। तो अगर यहाँ काऊ है, यहाँ एलिफेंट है, डोंकी है, मोंकी है, या किसी भी चीज़ का हमको अगर लिखने के लिए दिया जाए तो हम उसको बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो ये हुआ बेसिक नॉलेज। अब इसी को, ये तो रही बात English medium की, अगर यही हिंदी में आएगा, हिंदी में सब्जेक्ट में रहता है, लिखना है गाय, तो अगर उसको लिखाया गया है, अब बच्चा उसको याद भी नहीं किया, एक आध बार पढ़ लिया, रटा नहीं है, फिर भी वो उसको बना लेगा। कारण, क्योंकि ये हिंदी में है, हमारे मदर टंग में है, और हमारी मदर टंग में होने के कारण हम सेंटेंस बनाना, उसको बोलना, सेंटेंस फॉर्मेशन मतलब हम कंप्लीट रूप से उसको जानते हैं। तो कम से कम दस नहीं तो हम सात से आठ लाइन तो बच्चा ऐसे ही लिख लेता है। तो ये अंतर हो रहा है। तो अब आप यहाँ से समझ गए होंगे कि बच्चे को सबसे पहले ज़रूरत क्या चीज़ का है। वो एक ऐसे मीडियम में पढ़ रहा है जिसमें केवल हिंदी सब्जेक्ट को छोड़ के बाकी हर सब्जेक्ट, साइंस, ईवीएस, मैथमेटिक्स और आगे जो भी आएगा फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, ये सारी जो सब्जेक्ट हैं, ये सारे सब्जेक्ट का उसको, उसको English medium में पढ़ना है। तो सबसे पहले, सबसे पहला इसका जो ज़रूरत है वह है इस English लैंग्वेज का बेसिक नॉलेज। अब इसके बेसिक नॉलेज को जानने के तरीके अलग-अलग हो सकते हैं। आप उसको किसी टीचर के पास पर्सनली भेज सकते हैं, किसी स्पोकन, spoken english class होता है उसमें भेज सकते हैं, या यूट्यूब चैनल के माध्यम से भी आप बच्चे को सिखा सकते हैं, या अगर आपको अच्छा नॉलेज है, if you have good knowledge of English, आप स्वयं उसको पढ़ा सकते हैं। तो ओवरऑल में उसको English का बेसिक नॉलेज देना सबसे पहली ज़रूरत है। मेरा अनुभव है कि कम से कम बच्चे को प्राइमरी क्लास तक, क्लास फाइव तक बिल्कुल और बिल्कुल ज़्यादा से ज़्यादा जो ध्यान देना है हमको लैंग्वेज पे ध्यान देना चाहिए, और उसके बाद धीरे-धीरे बेसिक ज्ञान होगा तो वो मिडिल क्लास में और हायर और हायर सेकेंडरी वो धीरे-धीरे एडवांस लेवल के English सीख जाएगा और अपने सब्जेक्ट को अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लेगा। तो इन्हीं सब समस्याओं को देखते हुए हमने एक यूट्यूब चैनल चालू किया है जिसका नाम है learn English with Vijay sir. तो इसमें हम बिल्कुल सहज सरल तरीके से, बिल्कुल प्रारंभिक स्तर से, शुरुआत से English को सिखाना चालू किए हैं। तो अगर आपका बच्चा इस तरीके से सीखना चाह रहा है तो बिल्कुल आप उसको इन वीडियोस को दिखाइए, स्वयं देखिए आप, और उनको उसका English का नॉलेज दीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि यह वीडियो दूसरे के लिए भी लाभदायक है तो बिल्कुल इसको आप अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए। चलिए और नए टॉपिक के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार। हमारी शुभकामनाएं हमेशा आपके साथ है।